Honka अलो एबरियोन आज मनलो बात करने वाले हैं सेंटर ईल्लक्रोंिक स्लिमिटेट से आड ये वेकेंशी के बारे में वेकेंशी स्लिम्टेट एक गवंवेंनेट वेंट इंडिया एटरप्राइज है और यहां पर जो vacancy निकली है वो दो category में है पहली है permanent और दूसरी है contract basis पर तो contract वोट्स के बत्वों के बाद में यहां आता है कि यहां पर job secure नहीं है और मैं भी इससे agree करता हूं बट जो candidates ऐसे हैं जिन्होंने अपना college के बाद preparation start किया किसी भी exams को लेके बट किसी वज़ा से उनका उस exam में clear नहीं हुआ और प्लस आपका age भी उस time तक काफी निकल चुकी होती है तो अगर contract job आपका किसी PSU या government organization है तो मेरे साब से वो अच्छा है क्योंकि contract job करके आप एक PSU का या एक government organization experience लेके आप कल को private में भी जा सकते हो और कई बार ऐसी भी opportunities आती है जहां पर government में भी contracts पर अगर आप काम किये हो तो वहां पर आपका आप उस चीज़ के लिए eligible होते हो permanent post के लिए और नहीं तो एक और होता है कि internal exams भी होता है internal exams में भी कई बार आपको as a regular candidate consider किया जाता है यह कुछ benefits हैं बाकी आप लोग का decision है जैसा इसमें apply करना है कि नहीं तो इसको one by one अम लोग डिसकस कर लेते हैं तो permanent post की बात करें तो पहला है deputy engineer ceramic field यह एक पोस्ट है और यहां पर दो vacancies है तो यहां पर इन्होंने B.E.B.Tech मांगा है ceramic metallurgy mechanical engineering यहां पर आपका graduation में overall 55% marks नहीं चाहिए प्रसे इन्होंने दो साल का experience मांगा है production manufacturing में और इन्होंने काया है कि preference ही वो देंगे अगर candidate का experience पीजो और ceramic industry field में second post है deputy engineer production and maintenance यह भी even grade का है यहां पर total 3 vacancy है OBC में 2 और ST में 1 है qualification की बात करें तो यहां पर इन्होंने दो प्रांच को qualify किया एक है electrical engineering और दूसरा है electronics engineering इन्होंने दोनों का अला गलाग separate बताया है तो पहले अगर electrical engineering की बात करें तो B.E.B.Tech मांगा है इन्होंने average marks आपका 55% होना चाहिए प्लस 2 years का experience electrical maintenance of equipment panels में होना चाहिए या और साथ में operation and maintenance of high temperature furnace में होना चाहिए और अगर आपने M.Tech कर रखा electrical engineering में तो यहां पर कोई भी experience इन्होंने नहीं मांगा है जूसरा इन्होंने eligible जो किया है वो है electronic तो यहां इन्होंने मैंने किया है कि अगर आपने B.E.B.Tech किया और आपका overall percentage 55% से उपर है तो आप यहां पे apply कर सकते हो प्लस इन्होंने 2 years का experience मांगा है और similar way में उन्होंने बताया है कि अगर आपका M.Tech degree है electronics engineer किसी तरह का experience उन्होंने नहीं यह contract basis पर और engineer trainee यहां पर एक vacancy है आपको deputy engineer के पोस्ट पर आपको recruit किया जाएगा यह आपको आपको यहां पर अभी बताते हैं तो इन्होंने मांगा है वह यह बीटेक, mechanical, metallurgy, material, ceramic, engineering overall percentage 55% और experience 2 years का मांगा है इन्हीं fields में अगर कोई आपका experience है आपको कोई भी qualification experience नहीं प्लस इन्होंने बोला है कि आपका लेकिन excellent written verbal communication और presentation skills होना चाहिए और साथ में आपका proficiency word, excel और powerpoint में होना चाहिए engineer trainee जैसे हमने बोला था तो यहाँ पे engineer trainee के लिए उन्होंने बताया है कि रांचेस तो सेम रखा है बी, बीटेक, mechanical, metallurgy, material, ceramic, engineering में overall percentage 55% और यहाँ पे कोई experience नहीं है जो लोग freshers है अगर उनको recruit किया जाता है तो यह engineer trainee के एक्सपिरेंस वालों के लिए deputy engineer है और without experience वालों के लिए engineer trainee है यह इन्होंने desirable रखा है तो mandatory नहीं है कि candidates का अगर experience defense laboratory में है और candidates को Hindi, Telugu और English आणी की है यह posting इनकी हाइदराबाद में है तो सिर्फ यहाँ पर यह बताया है इन्होंने कि सिर्फ हाइदराबाद लोकेशन पर रहेगी बाकि सभी जो आपके पोस्स हैं वह साहिबाबाद यानि कि गाजियाबाद उत्तरपदेश में रहेगी और फोर्थ का जो पोस्ट है वह है deputy engineer systems में contract basis है E1 grade total 3 vacancy है OVC में 2, ST में 1 यहां पिन्होंने बताया है B.E.B.Tech, electrical, electronics, telecommunication, implementation या mechanical engineering overall percentage 55% and above रहना चाहिए और दो साल का इन्होंने experience मांगा manufacturing industry या फिर आपने M.Tech किया हुआ है electrical electronics, telecommunication, implementation engineering में या पर कोई भी experience इन्होंने अब आप salary की बात करें तो E1 grade पर आपको पता है PSU में 40,000 से लेकर 1,40,000 तक रहता है 40,000 यहां पर आपका starting basic pay रहेगा CTC आपकी यहां पर रहने वाली है 10.24 lakhs per annum और वहीं पर जो contractual post हैं अगर आप वहाँ पर recruit होते हो तो deputy engineer की 9 lakhs per annum और आपका यहां पर आपका इन्होंने बताया है कि आपका दो साल के बाद extension भी हो सकता है उस समय आपका जो per year extension अगर होगा तो आपर 10% का increment किया जाएगा यह total CEL के management के उपर है वो further आपको continue करते हैं कि लिए अगर जादा हो रखी है तो वो लोग यहां पर apply कर सकते हैं जो मतलब 28-29 years तक हो गया है और engineer training वो लोग यहां पर apply कर सकते हैं और experience गेंड कर सकते हैं अब इन्होंने general instructions दिये हुआ है तो यहां पर आपको apply करने का last date 13th of March 2023 को है कि कोई online application आपको fill up नहीं करना है इनका last में एक application form इन्होंने दिया जिसको आपको fill up करना है और envelope में उसको send करना है by courier या speed post के दुरू और साथ में आपको सारे documents लगाने है self-attested करके और यहां पर इन्होंने non-refundable bank draft मांगा है 500 रुपीस का तो आपको central electronics limited favor of central electronics payable at गाजियावाद पर करना है तो वह ही अगर आप SC, STA, PWD से हो तो आपको कोई भी application की submit अगर एक post से ज्यादा के लिए apply करना है असता आते हो तो आपको दो application जो इन जनरल जो सभी notifications में अपाइस लिए में प्राउमन है तो आपको प्रोबेशन पर रखा जाएगा one year के लिए अगर आप प्राइवेट और्गनाशन पे काम कियो और आपका experience प्रेरिया फुल्फिल कर रहो तो आपको इन्होंने बताया है कि आपका आपको मिलेगा इसका 60 परसेंट यानि क्या प्रॉक्स शिक्स लैक्स अब आपका ctc प्रेजंट में होना चाहिए पर वहीं है अगर आप कांट्रेक्ट पर जारो तो नाइन लैक रखा है तो यहां पर फाइव पॉइंट फॉर रहे नाम आपका रहे अधर वाइस दावीव होना चाहिए और यहां पिंहोंने बताया है कि रिटेंट टेस्ट यह लोग कर सकते हैं अगर लार्ज एप्लिकेंट रहे अधर्वाइस डारेक्ट इंटर्विव आपका हो यह एक अच्छी चीज़ है कि टेरेक्ट इंटर्विव जो लोग रेगुलर पोस्ट यानि कि पर्मनेंट पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो इंटर्व्यू में इंटर्व्यू के लिए टू एंट फ्रो आपका थर्ड एसी का रेलवे फेयर दिया आपको ध्यान रखना हुआ कि आपका शॉर्टेस्ट रूट है कि आप अप आपका टू एंट फ्रो थर्ड एसी का रिंबस में कि आपड़ पॉइंट नम्बर 21 अमने कवर कर लिया है पॉइंट नम्बर 25 मेंनों बताया है कि जो पॉस्ट कॉंट्रेक्ट बेसिस पे हैं वो आपको इनिशिली वन इयर का है और फर्दर एक्सेंटेबल है अनदर इयर के लिए और प्रफॉर्मेंस बेसिस पे और प्रोजेट के रिक्वार्मेंट बेसिस पे वो और ज्यादा उसको एक्सेंट कर सकते हैं यहां पे कैंडिडेट्स किसी तरह का क्लेम नहीं कर सकते कि उनको रेगुलराइज या पर्मेनेंट पे अब्सॉर्ब किया जाए ठीक है वो कॉंट्रेक्ट पे हम लोग जानते हैं कि कॉंट्रेक्ट पे टोटल मैनेजमेंट डिस उनको फॉर्दर कंटिन्यू कराना है आपको उपर में लिखना पड़ेगा किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहो और उसको सेंड करना यह एड्रेस हैं आपके जाएन में थर्टीन्थ मार्च है यह हमने आपको अप्लिकेशन पॉर्मेट दिया हुए जिसको प्रिंट करके यह प्रॉपरली फिल अप करना है आपको डॉक्मेंट वेरिफिकेशन में रिचेक्शन का चांस कुंदा है जो भी कैंडिट्स इसके लिए अलिजबल है वो इसको अप्लाई कर सकते हैं